नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Himachal TV में। तो कैसे हो आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आम फलों का राजा है और ये सबके पसंदीदा फलों में से एक है। पर भाई आम खाने के लिए तो पूरे एक साल का इंतजार करना पड़ता है, क्योंकि ये साल में एक बार ही मिलते हैं। और मैं आज आप सबके पसंदीदा फल आम के बारे में एक बड़ी खबर लेकर आया हूँ। और खबर ये है कि अब आप सभी को आम खाने के लिए पूरे एक साल का इंतजार नहीं करना पड़ेगा। जानिए पूरी रिपोर्ट। तो चलिए शुरू करते हैं। निचले हिमाचल के बागवान अब उगाएंगे आम की सदाबहार किस्म। बारह महीने लगेंगे फल, आर्थिक स्थिति भी होगी मजबूत। आम एक ऐसा फल है जिसके स्वाद का हर कोई दीवाना है, लेकिन जनाब अभी तक मायूसी ये रहती थी कि इसे चखने के लिए साल भर का इंतजार करना पड़ता था। लेकिन सदाबहार नाम की आम की किस्म में साल भर फल लगते हैं। इसकी पैदावार अब हिमाचल में भी की जाएगी। जिला कांगड़ा, हमीरपुर, ऊना व बिलासपुर में इसकी खेती की जाएगी। वन विभाग के माध्यम से इस परियोजना पर कार्य किया जा रहा है। जनवरी माह में इस योजना का शुभारंभ मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर द्वारा किया जाएगा। दूसरे आम के पेड़ों की अपेक्षा इसका पौधा बेहद छोटा रहता है। ये लगभग 40 वर्षों तक फसल देता है। बेमौसम में फसल आने पर इसके फलों की कीमत बेहद अधिक रहती है। यह पौधे थैली में लगे रहते हैं, ऐसे में इन्हें कभी भी लगाया जा सकता है। इन्हें 3000 फुट तक की ऊंचाई पर उगाया जा सकता है। ग्राफ्टिंग के दो वर्षों के बाद इसके वृक्ष पर फल लगने लगते हैं। वहीं वन, युवा सेवाएं एवं खेल मंत्री राकेश पठानिया ने बताया कि जिला कांगड़ा, हमीरपुर, ऊना व बिलासपुर में शीघ्र ही सदाबहार आम के पौधे भी बागवानों को दिए जाएंगे। आम की फसल के प्रमुख रोगों के प्रति प्रतिरोधी क्षमता रखने वाले आम की इस किस्म की खेती राजस्थान, छत्तीसगढ़, दिल्ली, हिमाचल और हरियाणा समेत देश के कई अन्य राज्यों में हो रही है। लंगड़ा जैसी आम की प्रचलित किस्म के मुकाबले सदाबहार, जो एक ड्वार्फ किस्म है, के फल अधिक मीठे हैं। आम की इस किस्म के वृक्ष का आकार बहुत बड़ा नहीं होने के कारण यह किचन गार्डनिंग का भी हिस्सा बन सकता है। वैसे आपका पसंदीदा फल कौन सा है, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और अभी हम बढ़ते हैं हमारी अगली खबर की ओर। प्री प्राइमरी भर्ती में ntt डिप्लोमा धारकों को करे शामिल, शिक्षा मंत्री से मांगी राहत। प्रदेश के ntt डिप्लोमा धारकों ने शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह ठाकुर से प्री प्राइमरी की भर्तियों के लिए बनाए जा रहे भर्ती एवं पदोन्नति नियम में एक साल के डिप्लोमा को भी शामिल करने की मांग की है। इसमें आग्रह किया गया है कि प्रदेश के हजारों युवाओं ने ntt एक साल के कोर्स को पूरा कर लिया है और ये कोर्स 2019 के बाद वर्तमान समय तक हजारों संख्या में लोगों ने किया है। इसलिए 2019 के बाद जिन्होंने ये कोर्स किया है उन्हें प्री प्राइमरी अध्यापक बनने के लिए पात्र बनाया जाए। सभी डिप्लोमा धारक उम्मीद कर रहे हैं कि आने वाले प्री नर्सरी अध्यापकों की भर्ती प्रक्रिया में शामिल होने का उन्हें अवसर मिलेगा। इसके अतिरिक्त इस भर्ती के लिए अधिकतम आयु सीमा को बढ़ाकर 45 वर्ष किए जाने की मांग की गई है। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।